नमस्कार, Sansad TV में आपका स्वागत है। मैं हूं PRATIBIMB SHARMA और आप देख रहे हैं cabinet this week. Cabinet this week में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए महत्वपूर्ण फैसलों पर बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि Cabinet द्वारा लिए गए फैसलों का आम और ख़ास के जीवन पर क्या असर पड़ेगा। आज सबसे पहले बात करते हैं सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से fortified चावल के वितरण को मंजूरी मिलने की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई Cabinet बैठक में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सरकारी योजनाओं में fortified चावल के वितरण को मंजूरी दे दी है। इसे साल 2024 तक देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में चरणबद्ध तरीके से लागू किया जाएगा। देखते हैं खास रिपोर्ट।
केंद्रीय Cabinet ने सरकारी योजनाओं में fortified चावल के वितरण को मंजूरी दे दी है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने इसकी जानकारी दी। चावल का फोर्टिफिकेशन करने में हर साल लगभग 2700 करोड़ रुपए का खर्च आएगा, जिसे केंद्र वहन करेगा। इसे साल 2024 तक देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में चरणबद्ध तरीके से लागू कर दिया जाएगा। fortified चावल वितरण की योजना को लागू करने का काम तीन चरणों में पूरा होगा।
प्रथम चरणों में पीएम पोषण और आईसीडीएस योजनाओं के अंतर्गत अब सभी आंगनबाड़ियों में और सभी विद्यालयों में मध्याह्न भोजन के लिए fortified rice की आपूर्ति की जाएगी। इससे निर्धन व्यक्तियों को, महिलाओं को, बच्चों को और माताओं में आवश्यक पोषण तत्वों की कमी को भी निपटा जा सकता है। प्रतिवर्ष लगभग 2700 करोड़ रुपया खर्च आएगा और कुल मिलाकर 4270 करोड़ रुपया इसके ऊपर खर्च आने का अनुमान है।
केंद्रीय मंत्री ने बताया कि इस संबंध में आपूर्ति एवं वितरण के लिए भारतीय खाद्य निगम और राज्यों की एजेंसियों ने पहले ही अट्ठासी दशमलव छह पाँच लाख टन अतिरिक्त पोषण युक्त चावल की खरीद कर ली है। इसे लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से अमल में लाया जाएगा।
इस विषय पर विस्तार से बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय सचिव सुधांशु पांडे जी। सुधांशु जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आ, अगर बात करें सभी सरकारी योजनाओं में fortified चावल के वितरण को मंजूरी, क्या माना जाए इस फैसले को, क्या अर्थ है?
आ, ये दुनिया का किसी भी देश में लागू किए किए जाने वाला सबसे बड़ा फैसला है। Public funded rice fortified distribution का प्रोग्राम दुनिया में कहीं भी इससे बेहतर और इससे बड़ा नहीं है। आ, ये आ, तीन चरणों में इम्प्लीमेंट होगा। पहला चरण इसका जो है उसकी शुरुआत हो चुकी है। इस साल से एक अप्रैल से इसका दूसरा चरण शुरू हो रहा है, जिसमें कि करीब दो सौ इक्यानवे ज़िलों में पूरे देश में, जिसमें एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स और हैवी बर्डन डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं और जितने भी आंगनबाड़ी केंद्र हैं और पीएम पोषण जो प्रोग्राम है जो स्कूलों में चलाया जाता है, जिसके माध्यम से मिड डे मील दिया जाता है, उन सब में fortified rice वितरित किया जाएगा।
तो क्या माना जाए 2019-20 से सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत केंद्र की इस योजना को तीन साल की आ, की अवधि के लिए लागू किया गया था, शायद ये प्रयोग के तौर पर था, तो क्या उसे ही पहला चरण माना जाता है?
आ, वो पायलट प्रोजेक्ट्स थे जो पंद्रह राज्यों में पंद्रह जिलों में जिनकी शुरुआत की गई थी, आ, लेकिन उनका इफ़ेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन सिर्फ ग्यारह राज्यों में ही और ग्यारह जिलों में हो पाया।
जी।
और उसकी बहुत सारी वजह थी, क्योंकि fortified rice वितरण के लिए आ, जो fortified rice प्रोड्यूस करना है उसका सिस्टम बहुत कॉम्प्लेक्स है।
जी।
और वो उस पूरे इकोसिस्टम को बनाने के लिए आ, एक बहुत बड़ी तैयारी की ज़रूरत थी और एक पॉलिसी में सर्टेनिटी की ज़रूरत थी, क्योंकि इसमें प्राइवेट सेक्टर का भी इन्वॉल्वमेंट है। एफ आर के मिक्स से लेकर के और एफ आर के कर्नल्स बनाना और राइस मिल्स के थ्रू फिर ब्लेंडिंग करना, ये सब प्राइवेट सेक्टर के माध्यम से होता है। तो और जितनी लैब्स हैं जहाँ पर टेस्टिंग होनी है वो भी प्राइवेट सेक्टर की लैब्स हैं, एन ए बी एल उनको एक्रेडिट करता है। तो जो पूरा इकोसिस्टम है इसमें हमने आई I T Kharagpur को इन्वॉल्व किया, इसमें हमने नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन को इन्वॉल्व किया, जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स है उनको इन्वॉल्व किया। तो एक इंडस्ट्री के साथ मिल करके एक पूरी व्यवस्था बनाई गई कि जिससे कि इस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट जब किया जाए तो बहुत ही सुचारू ढंग से ये इम्प्लीमेंट हो और उसके स्टैंडर्ड्स बहुत हाई हो, जिससे लोगों को जो चावल मिले उसकी गुणवत्ता जो है वो टॉप क्लास हो।
तो ये किस तरीके से fortified चावल, आ, मोटे तौर पर अगर इसको समझना चाहें हम आसान भाषा में, तो ये fortified चावल आखिरकार होता क्या है?
ये मेरे ख्याल से आपने बहुत अच्छा सवाल उठाया है, क्योंकि बहुत लोगों में गलतफहमियां होती हैं ये प्लास्टिक राइस है, ये कृत्रिम राइस है, ऐसी बात नहीं है।
हाँ, कुछ लोग सोचते हैं कृत्रिम चावल तो नहीं है। जी।
fortified rice बनाने की प्रक्रिया में सबसे पहला कदम होता है जो टूटे हुए चावल होते हैं उनको पीस करके उनका आटा बनाया जाता है।
अच्छा।
तो जब चावल का आटा बन जाता है तो उसमें फिर आयरन, फॉलिक एसिड और बी ट्वेल्व जो तीन पोषक तत्व हैं उस आटे में मिलाए जाते हैं और उस आटे में मिश्रित करने के बाद मशीन के माध्यम से फिर एक मशीन होती है मैन्युफैक्चरिंग में जिसको एक्सट्रूशन टेक्नोलॉजी कहते हैं। आ, जैसे आपने देखा होगा पास्ता बनता है और पास्ता बन करके निकलता है, उसी तरीके से एक्सट्रूडर के थ्रू जो है इस आटे को दोबारा चावल में परिवर्तित किया जाता है।
जी जी।
तो जिसमें मिला चुके हैं पोषक तत्व, वो चावल के आटे से बना हुआ पोषक तत्वों में मिला हुआ दोबारा उसको ये एक्सट्रूडर जो है चावल में कन्वर्ट करता है।
अच्छा।
तो ये असली चावल है, चावल के आटे को दोबारा से चावल में कन्वर्ट किया गया है और इसको एक और सौ के रेशियो में फिर जो है, जो नॉर्मल चावल है अनफोर्टिफाइड, उसके साथ मिक्स किया जाता है।
अच्छा।
और वो मिक्सिंग भी राइस मिल्स में ब्लेंडर के माध्यम से होती है, वो मैनुअली या बोरियों को खोल के या मिक्स करके नहीं होती है।
जी।
जिस समय धान को राइस मिल में धान से चावल बनाया जा रहा है, उसी समय ब्लेंडर की एक स्टेज उसमें ऐड की जाती है और जब वो चावल बन गया है और मैन्युफैक्चरिंग मशीन से बाहर आने से पहले उसमें एक और सौ के अनुपात में एफ आर के मिलाया जाता है, जो ये चावल fortified है, और वो मिक्स करके उसके बाद फिर वो बोरियों में पैक होता है।
ये fortified चावल बनाने की जो प्रक्रिया है बहुत जटिल और मुश्किल लग रही है, लेकिन जटिल और मुश्किल होने के साथ साथ क्या महंगी भी होती है ये पूरी प्रक्रिया?
देखिए, जो आपने पहला सवाल किया था, पायलट्स के बहुत अच्छे सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट ना हो पाने की एक बहुत बड़ी वजह थी क्योंकि उसको इकॉनमी ऑफ स्केल नहीं मिल पाता था।
जी।
अगर आप इसी प्रक्रिया को बहुत ही छोटे स्केल पे ऑपरेट करेंगे तो इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा आएगी। ये पाँच रुपये प्रति किलो तक भी आई, लेकिन जब आपने इसके स्केल को बढ़ा दिया तो आज इसकी पूरी की पूरी कॉस्ट जो है वो तिहत्तर पैसा प्रति किलो आती है, जो देखा जाए तो बहुत ही कम है।
जी जी।
और जो हमारा फूड सब्सिडी बिल है उसमें एक प्रतिशत से थोड़ा सा ही ज़्यादा इसका कॉस्ट आता है।
जी, जो ये कॉस्ट आता है, मतलब कि अभी तक की जो जानकारी है चावल के फोर्टिफिकेशन की पूरी लागत लगभग 2700 करोड़ रुपए प्रति वर्ष है। दो जून 2024 तक इसके पूर्ण कार्यान्वयन होने के साथ साथ खाद्य सब्सिडी के हिस्से के रूप में भी भारत सरकार द्वारा वहन की जाएगी। लेकिन आ, राज्यों की भी कोई इसमें भागीदारी होगी? राज्यों के साथ भी क्या कुछ बातचीत की गई है इस चावल के निर्माण को लेकर, वितरण तक की पूरी प्रक्रिया को लेकर?
देखिए, इसमें खर्चा तो पूरा माननीय प्रधानमंत्री जी की अध्यक्षता में जो बैठक हुई उसमें जो फोर्टिफिकेशन का पूरा खर्चा है वो भारत सरकार उठा रही है।
जी।
और आज पूरी जो फूड सब्सिडी का खर्चा भी है वो भी भारत सरकार ही वहन करती है।
अच्छा।
तो चूँकि फोर्टिफिकेशन का प्रोसेस जो है ये जो अब राइस प्रोड्यूस किया जाता है उसी में एक स्टेप और ऐड किया गया है। तो भारत सरकार ने फैसला लिया कि अभी हम इस फैसले में पूरी लागत जो है वो खुद इसको बियर करेंगे जून 2024 तक, और पूरे देश में जितनी भी गवर्नमेंट की वेलफेयर स्कीम्स हैं, चाहे सार्वजनिक वितरण प्रणाली हो या पीएम पोषण प्रोग्राम हो या आंगनवाड़ी केंद्र का प्रोग्राम हो या राज्यों में जो हॉस्टल्स होते हैं, विकलांगों के, दिव्यांगजनों के हॉस्टल्स होते हैं, बुज़ुर्गों के हॉस्टल्स होते हैं, उनमें भी जो राशन सप्लाई किया जाता है वो भारत सरकार ही सप्लाई करती है और उसमें भी fortified rice दिया जाएगा।
अच्छा, लेकिन पहले पायलट प्रोजेक्ट की बात कर ले तो शायद छः सात राज्यों को उसमें समाहित किया गया था। अब क्या अक्रॉस इंडिया पूरे देश भर के तमाम राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों तक भी ये चावल वितरित किए जाएंगे?
जी, तो इसमें आ, समझने के लिए ये ज़रूरी है कि जिन जिन राज्यों में चावल पैदा होता है, धान पैदा होता है, आ, वहीं पर मिलिंग की प्रक्रिया भी होती है, इसलिए वहीं पर जो fortified rice बनाने की प्रक्रिया भी वहीं पर कंप्लीट होगी। तो जिन जिन राज्यों में पैडी का, धान का कल्टीवेशन होता है और प्रोक्योरमेंट होता है, उन्हीं राज्यों में एफआरके भी बनाया जाएगा, fortified rice भी बनाया जाएगा। और वहाँ से फिर जो डेफिसिट राज्य हैं जहाँ पर चावल पैदा नहीं होता है लेकिन खपत होती है, पूरे देश में करीब 350 लाख मीट्रिक टन चावल जो है वो वितरित किया जाता है। तो जब तीसरा चरण इसका आएगा, उस तीसरे चरण तक पूरा 350 लाख मीट्रिक टन राइस जो है वो fortified rice होगा।
जी जी, तो क्या माना जाए कि कुपोषण के खिलाफ जो एक जंग छेड़ी हुई है आ, सरकार ने, उस जंग को और मजबूती से लड़ने के लिए ये fortified चावलों के वितरण की, की प्रक्रिया शुरू की गई है?
जी, माननीय प्रधानमंत्री जी ने पिछले साल 15 अगस्त को लाल किले से जब ये ऐलान किया था तो उनका मकसद यही था कि कुपोषण को देश से पूरी तरह से हटाना है और जो हमारी लड़ाई है कुपोषण के खिलाफ उसमें और तेज़ी लानी है।
जी,
पूरी दुनिया में जो fortified rice distribution के जो एविडेंसेस हैं वो बहुत अच्छे एविडेंस हैं। थाईलैंड में इसका प्रयोग किया गया है, इंडोनेशिया में किया गया है, कोस्टारिका में किया गया है, मैक्सिको में किया गया है। बहुत सी जगहों पर ये मैंडेटरी है और बहुत से देशों में ये वॉलंटरी तौर पे भी है। हमारे देश में भी तीन जगहों पर इसका उड़ीसा में, महाराष्ट्र में और गुजरात में fortified rice के ऊपर जो है डिस्ट्रीब्यूट करके उसके आउटकम्स को देखा गया है और ये पाया गया है कि एनीमिया को घटाने में, हीमोग्लोबिन को बढ़ाने में बहुत अच्छी सक्सेस रही है।
इसके निर्माण की जो प्रक्रिया आपने बताई ना, वो बड़ी रोचक लगी मुझे, और जो इसके गुण आप बता रहे हैं वो तो बहुत ख़ास ही हैं। आ, किसी को भी पोषक तत्वों की आवश्यकता है तो ये fortified rice खा सकते हैं। तो ये तो एक हो गई कि गरीब लोगों के मध्य ये सरकार मुफ्त वितरित करेगी। इसके अतिरिक्त बाज़ार में भी ये उपलब्ध हो सकती हैं चावल, और इन चावलों को बाज़ार में उपलब्ध सरकार करवाए, चाहे उसके एवज में जो है एक दाम तय कर दे, क्योंकि अगर पोषक चीज़ है तो वो मेरे और आप तक भी कहीं ना कहीं पहुंचनी चाहिए।
जी देखिए, सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि कुपोषण की समस्या कहाँ से पैदा होती है।
जी।
जब आपकी खुराक में जो बैलेंस डाइट है वो नहीं होती है, जिसमें सब्ज़ी भी होनी चाहिए, फल भी होने चाहिए, दालें भी होनी चाहिए, वो नहीं जब आपको मिलती है तब आप कुपोषण का शिकार होते हैं।
जी जी।
तो जो आ, आ, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास या गरीब तबका है, अक्सर वो इन सब चीज़ों को अपने खाने में शामिल नहीं कर पाता है कीमतों की वजह से।
जी।
तो इसलिए सरकार की पहली कोशिश ये है कि इन लोगों तक ये पहुंचाया जाए। आज भी मार्केट में बहुत सारे ब्रांड्स जो हैं वो fortified rice, फोर्टिफाइड आटा, fortified oil, fortified milk, double fortified salt, ये सब एफएसएसएआई के जो निर्धारित जो स्टैंडर्ड्स हैं उनके आधार पे मार्केट में ये ऑलरेडी अवेलेबल हैं, लेकिन कीमत ज़्यादा होने की वजह से जो गरीब तबका है वो उसको नहीं ले पाता है।
जी जी। जी। नहीं ले पाता है। तो ये एक बड़ा निर्णय है सरकार का कहीं ना कहीं कुपोषण से लड़ने के लिए और पोषित तत्व गरीबों तक पहुंचाने के लिए। सुधांशु जी, आपने बहुत बारीकी से इस fortified चावल के बारे में, इसके निर्माण की प्रक्रिया और वितरण किस तरीके से किया जाएगा उसके बारे में बारीकी से आपने जानकारी दी। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच. लेते एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद बात करेंगे अटल नवाचार मिशन को मार्च 2023 तक जारी रखने को मंजूरी मिलने की। ब्रेक के बाद कैबिनेट दिस वीक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। अब बात करते हैं अटल नवाचार मिशन को मार्च 2023 तक जारी रखने को मिली मंजूरी की।
केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अटल नवाचार मिशन को मार्च 2023 तक जारी रखने को मंजूरी दे दी है। इस मिशन की स्थापना वर्ष 2015 में वित्त मंत्री द्वारा दिए गए बजट भाषण के अनुरूप NITI Aayog के तहत की गई थी। देखते हैं एक रिपोर्ट।
प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मार्च 2023 तक अटल इनोवेशन मिशन को जारी रखने की मंजूरी दे दी है। एआईएम एक नवाचार संस्कृति बनाने के अपने इच्छित लक्ष्य और देश के उद्यमशीलता पारिस्थितिक तंत्र में काम करेगा। यह एआईएम द्वारा अपने विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से किया जाएगा। एआईएम द्वारा हासिल किए जाने वाले लक्षित लक्ष्यों में 10,000 अटल टिंकरिंग लैब्स की स्थापना, 101 अटल इंक्यूबेशन सेंटर की स्थापना, अटल न्यू इंडिया चैलेंज के माध्यम से 50 अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र स्थापित करना और 200 स्टार्टअप का समर्थन करना शामिल है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार लाभार्थियों की स्थापना और समर्थन की प्रक्रिया में 2000 करोड़ रुपए से अधिक का कुल बजट व्यय किया जाएगा।
इस विषय पर विस्तार से बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वर्चुअली अटल इनोवेशन मिशन के मिशन निदेशक डॉक्टर चिंतन वैष्णव। चिंतन वैष्णव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अप्रैल 8, 2022 को अटल इनोवेशन मिशन एआईएम को मार्च 2023 तक जारी रखने की मंजूरी दे दी है। कितना महत्वपूर्ण फैसला है ये?
ये बहुत महत्वपूर्ण फैसला है, इसलिए कि पहले तो ये अटल इनोवेशन मिशन के काम को समर्थन दे रहा है। हर स्कीम का जैसे मूल्यांकन होना चाहिए, ये इस स्कीम का मूल्यांकन होने के बाद का फैसला है, तो बड़ा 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 ही महत्वपूर्ण फैसला है। और अब तक का जो काम हुआ है, जिस दिशा में हम चल रहे हैं, उस दिशा में चलने का ये समर्थन एक और से है और एक और से एक नई दिशा इस साल के अंतर्गत नई दिशा को सोचने का एक न्योता भी है।
जी, अगर बात करें कि अटल इनोवेशन मिशन की घोषणा वर्ष 2015 में बजट भाषण के दौरान की गई थी, जिसका जिक्र हमने पहले भी किया है, तब से लेकर अब तक अगर इस आ, की स्थिति की, वर्तमान स्थिति की बात की जाए तो क्या वर्तमान स्थिति है, क्या लक्ष्य निर्धारित किए गए थे, क्या हासिल कर पाए हैं?
जी, वर्तमान में चार अलग-अलग इनोवेशन इकोसिस्टम के जो पहलू हैं उसके लिए चार अलग-अलग स्कीम्स अटल इनोवेशन मिशन में चल रही हैं। एक तो स्कूल में छठी कक्षा से बारहवीं कक्षा के बच्चों के लिए इनोवेशन के लिए टिंकरिंग लैब्स बनाई जा रही हैं, जिसका लक्ष्य दस हज़ार लैब बनाने का था। आज तक हमने नौ हज़ार छः सौ से ऊपर लैब्स का निर्माण किया है, जो चौंतीस राज्यों और यूनियन टेरिटरीज में हर जगह है। और वहाँ करीबन पचहत्तर लाख बच्चों को एक इनोवेशन के विषय से वाकिफ किया गया है अब तक। सो ये एक स्कीम है। दूसरी स्कीम अटल इंक्यूबेशन सेंटर की, जो कि स्कूल यानी कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, अलग अलग इंडस्ट्री बॉडी ले लीजिए आप, coffee board of India, dairy board, medtech zones जैसी जगहों में बनाए गए हैं। उसका बनाने का टारगेट 101 इंक्यूबेशन सेंटर्स बनाने का था, अब तक अड़सठ बन चुके हैं। इन इंक्यूबेशन सेंटर्स में जिन जिन जिनके पास एक आइडिया है उसको वो स्टार्टअप तक ले जा सकते हैं, इसकी सारी सुविधाएं उनको दी जाती हैं। तीसरी स्कीम जो नई है कंपैरेटिवली, जो कि अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर्स जो हैं, अगर आप भारत के गांव में अगर आप घूमे हो तो आपने देखा होगा कि काफ़ी हमारे रूरल एरियाज़ में, छोटे शहरों में ऐसे लोग हैं जो काफ़ी क्रिएटिव और क्रिएटिविटी और एक डेडिकेशन के साथ अपनी अपनी कम्युनिटी के लिए काम कर रहे हैं। ऐसे ग्रास रूट्स इनोवेटर्स को बढ़ावा देने की ये स्कीम है अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर, जो कि ऐसे इनोवेटर्स सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जैसे विषयों पे जिस जिससे काम कर सकें। इस इस स्कीम का लक्ष्य टारगेट 50 सेंटर्स बनाने का है। अब तक हमने 13 सेंटर इसमें बनाए हैं, ये नई स्कीम है।
ये
और चौथी एक फाइनल स्कीम बता दूं, जो अटल न्यू इंडिया चैलेंज जो है, जो जिसमें मिनिस्ट्रीज प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स देती है और हम उसको नेशनल चैलेंज चलाते हैं और स्टार्टअप्स को इस प्रॉब्लम्स को प्रॉब्लम्स से जोड़ते हैं और उनको आगे ले जाते हैं नेशनल प्रॉब्लम्स के लिए।
जी जी।
सो, जी।
तो ये ये लक्ष्य की अगर जो आप जानकारी दे रहे हैं तो ये अभी तक के लक्ष्य की बात है, और जो 2023 तक इस स्कीम को आगे बढ़ाया गया है तो क्या 2023 तक भी इसी तरीके का लक्ष्य, यानी कि 10,000 अटल टिंकरिंग लैब की स्थापना करना, 101 अटल इंक्यूबेशन सेंटर की स्थापना करना और 50 अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर की स्थापना करना, क्या 2023 तक भी यही लक्ष्य फिर से निर्धारित किया गया है क्या?
तो ये इसमें एक दो चीज़ें समझना ज़रूरी है। पहली तो ये कि इन ये सारा infrastructure बनाने में दो फेजेस हैं, एक तो इसको एस्टैब्लिश करना और दूसरा जो एस्टैब्लिश हुए हैं उनको आगे उनकी क्वालिटी, उनकी मैच्योरिटी को आगे बढ़ाना।
जी।
ये रास्ता सही रास्ता है, इसका ये समर्थन इस निर्णय में आपको देखने को मिलता है। दूसरी चीज़ समझना ये ज़रूरी है कि इस मिशन को पाँच साल हुए हैं और इनोवेशन और टेक्नोलॉजी का विषय ऐसा है कि हर पाँच साल पे आपको एक बिल्कुल ही नया विजन बनाना चाहिए, क्योंकि ये एक नॉन लीनियर तरीके से देश के विकास में इसकी मदद हो सकती है। तो ये जो अगले फेज का जो प्लानिंग है उसके उसको करने के लिए भी ये एक साल का आ, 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 एक साल का समय निर्धारित किया है जिसमें कि अगले फेज का प्लानिंग किया
जी जी। अगर भागीदारी की बात करें, ये इनिशिएटिव पूरे तरीके से केंद्र सरकार का है, लेकिन क्या राज्य सरकारों की भी जो है भूमिका इसमें निहित है या उनका सहयोग मिल रहा है या उनका सहयोग प्राप्त करने का प्रयास किया जा रहा है?
जाए। बिल्कुल, राज्य सरकार में काफ़ी राज्यों में इस प्रकार के कार्यक्रम का अपने आप धीरे धीरे जैसे अवेयरनेस बढ़ती जा रही है, निर्माण हो रहा है। और अगर आप देखें तो करीबन बीस से ऊपर राज्यों में अपनी स्टार्टअप पॉलिसी बन चुकी है और इसको अगले अगले फेज में इसको इंटीग्रेट कैसे किया जाए, ये काम हमें करना है।
जी जी। आ, लेकिन अगर अब, अब अभी तक की वस्तुस्थिति की बात की जाए, जैसा आपने कहा कि एक लक्ष्य निर्धारित किया गया था और कमोबेश उस लक्ष्य के आसपास पहुंचने में कामयाब हो गए हैं, तो क्या इनोवेशन की दुनिया में ये स्कीम कुछ जो है भारत को स्थापित करने की कोशिश कर रही है या भारत को स्थापित कर सकती है क्या?
बिल्कुल बिल्कुल। तो इनोवेशन पहले तो ये बात है कि इस ये जो अटल इनोवेशन मिशन जो स्कीम है, अगर आप उसके पहले का फेज देखें तो इनोवेशन की बात ज़्यादा तक साइंस टेक्नोलॉजी तक सीमित थी, लेकिन आज इसकी बात हर मिनिस्ट्री में, हर राज्य में, हर प्रकार के इंस्टीट्यूशन में इसकी बात हो रही है। तो ये एक बड़ा एक बहुत ही बड़ा बदलाव है। दूसरी बात ये कि इनोवेशन के जो इनोवेशन का जो ग्लोबल सिनारियो है उसमें इंडिया जैसे ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स पे हमारा नंबर तिरासी पर था, वो घर अभी छियालीस तक आ, आ गया है। इसका कारण ये है कि इनोवेशन को पिछले पाँच से छः छः सालों में काफ़ी कुछ बढ़ावा मिला है। तो ग्लोबल सिनारियो में भी इंडिया का रोल बदल रहा है। और आगे बढ़ के हमें तीन चीज़ें करनी है। एक तो ये कि हमारे इस इकोसिस्टम का हम विस्तार कैसे कर पाएँ। जैसे हमने फ़िलहाल दस हज़ार टिंकरिंग लैब्स बनाए हैं, लेकिन भारत में दो लाख साठ हज़ार सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी स्कूल्स हैं, तो इसको इसका विस्तार कैसे किया जाए। अब तक हमने जो इनोवेशन इकोसिस्टम बनाई है वो इंग्लिश स्पीकिंग लोगों के लिए बनाई है। तो अटल इनोवेशन मिशन ने पिछले दिसंबर से वर्नाक्युलर इनोवेशन प्रोग्राम चालू किया है ताकि आपकी भाषा कोई भी हो, आप इनोवेशन मूवमेंट में भाग ले सके। तो एक विस्तार का एक प्रश्न है। दूसरा ये है कि जो भी अब तक बना है उसकी क्वालिटी और उसकी उसकी वाइब्रेंसी कैसे बढ़े। और तीसरा प्रश्न यह है कि जो काफ़ी गूढ़ प्रश्न है हमारे यहाँ, जैसे कृषि का प्रश्न है, पानी का प्रश्न है, हेल्थ का प्रश्न है, इसमें हम इनोवेशन को कैसे सिस्टमेटिकली जोड़ पाएँ ताकि हमारी समस्याएँ जो हैं वो इनोवेशन के द्वारा हम सॉल्व कर पाएँ। तो ये हमारा आगे का फेज।
आ, आ, अगर आपके पास कोई ऐसा डाटा है कि जिससे ये पता लगे कि पिछले कुछ बरसों में कुछ नया इनोवेट हुआ है और उस इनोवेट करने में या इनोवेशन के पीछे ये अटल इनोवेशन मिशन ने काम किया है, वो छात्र या वो व्यक्ति या वो बच्चा जो है कहीं ना कहीं वहाँ से सीख कर जो है कुछ नया इनोवेटिव करने के लिए आगे आया है, कुछ इस तरीके का कुछ आंकड़ा भी आपके पास उपलब्ध है क्या?
जरूर जरूर। इस इसके कई उदाहरण हैं, लेकिन मैं आपको कुछ एक्साइटिंग उदाहरण बताता हूँ।
जी।
जैसे अटल टिंकरिंग लैब्स में जो स्कूल के बच्चे काम करते हैं, कुछ महीनों पहले इसमें से पांच अलग-अलग टिंकरिंग लैब्स के भारत के अलग-अलग हिस्सों में जो टिंकरिंग लैब्स है उसके पांच बच्चों ने जब वो कॉलेज आए, कॉलेज में साथ में आए, तो इन्होंने मिलकर IBM code for change एक ग्लोबल चैलेंज होता है, उसमें इन्होंने इस प्रतियोगिता में इन्होंने भाग लिया और उनका जो सोल्यूशन था साफ वाटर, जो कि पानी की समस्या के लिए सोल्यूशन है, इसके लिए दे, ये इनका स्थान प्रथम स्थान रहा वो प्रतियोगिता में, जिसमें 50 लाख टीम्स थीं और 50 लाख ग्लोबल टीम्स में इन इन लोगों ने प्रथम स्थान जीता।
जी।
ये भारत की पहली टीम है जिन्होंने ये पहला स्थान इस प्रतियोगिता की हिस्ट्री में जीता है।
जी।
दो लाख डॉलर इन्होंने साथ मिलके जीते हैं और अपनी कंपनी को आगे बढ़ाया। तो ऐसा एक उदाहरण, मैं एक ये एक उदाहरण है। जैसे अगर आप इंक्यूबेशन सेंटर्स को देखें तो करीबन 2600 स्टार्टअप्स ये अड़सठ इंक्यूबेशन सेंटर्स में आज काम कर रहे हैं। और इसमें से आप हमारी इनोवेशन इकोसिस्टम ऐसे स्तर पे है कि आप आ, आ, कोई भी प्रश्न के लिए आप स्टार्टअप्स ढूँढने बैठे तो आपको कुछ ना कुछ तो अच्छे स्टार्टअप्स मिल जाएँगे। मैं आपको एक आप आप कहाँ आप, आप दिल्ली में हैं?
जी।
मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ।
जी जी।
एक स्टार्टअप अभी हमने आ, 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 हम आगे आ, ले जा रहे हैं जो के एयर क्वालिटी पे काम करता है। अगर आप देखेंगे तो हमारे जो कंस्ट्रक्शन साइट्स जो होती हैं वहाँ पे डस्ट का पोल्यूशन बहुत रहता है। आप यहाँ से अगर गुजर रहे हैं, आप बगल में रह रहे हैं तो आपको काफ़ी दिक्कत हो सकती है। इन्होंने एक ऐसा सोल्यूशन बनाया है कि जो डस्ट कलेक्टर की तरह काम करे और वो जो कंस्ट्रक्शन डस्ट है उसको कलेक्ट ही ना करे, बट उसके पीछे उसमें से कुछ बाय प्रोडक्ट बनाए ताकि कंस्ट्रक्शन में ये मटेरियल फिर से यूज कर पाए, तो डस्ट भी कम हो जाए और इसका बाय प्रोडक्ट, इसका रिसाइकलिंग भी हो जाए। तो ऐसे हमारे यंग लोग कई ऐसे सॉल्यूशंस को सोच रहे हैं।
जी। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आ, कोई आ, जो है प्रयास किया जाता है सरकार की तरफ से और उसके परिणाम सामने आने लगते हैं, और जिन परिणामों का जिक्र यहाँ पर आपने किया, बहुत अच्छा किया कि आपने उन उसका जिक्र किया, जिसे सुनकर इस अटल इनोवेशन मिशन को लेकर और ज़्यादा लोगों में उत्सुकता, कौतूहल पैदा होगा और वो इससे जुड़ने की कोशिश करेंगे। आप हमारे साथ जुड़े, बहुत सारे बिंदुओं पर प्रकाश डाला, बहुत बहुत धन्यवाद आपका चिंतन वैष्णव जी। जी हाँ, चिंतन वैष्णव जी अटल इनोवेशन मिशन के मिशन निदेशक। और कैबिनेट दिस वीक में आज के लिए इतना ही। कैबिनेट दिस वीक में आपसे फिर भेंट होगी। फिलहाल मुझे आज्ञा दीजिए, लेकिन देखते रहिए Sansad TV. नमस्कार।